आह को चाहिए एक उम्र असर होने तक। आह को चाहिए एक उम्र असर होने तक। कौन जीता है तेरी जुल्फ़ के सर होने तक। कौन जीता है तेरी जुल्फ़ के सर होने तक। नाज़रीन, मैं हूं Bismil आफ्ताब आलम और आप देख रहे हैं Urdu Hindi knowledge channel। आज जो मैं आपके सामने बात करूंगा वो जो हमारा सिलसिला चल रहा था वन लाइन question आंसर वाला, उसी पे बात करते हैं। इसमें बहुत ही अहम सवालात मैं फिर आपके सामने लेकर आया हूँ, इन पे ही चर्चा करेंगे और जानेंगे। Urdu UGC NET का जो सिलेबस है उससे मुतालिक ये सवालात हैं। आसानी रहे आपको याद करने में, इसलिए मैंने ये सिलसिला शुरू किया है। प्रैक्टिस होती रहेगी जो आप पढ़ते हैं, बाकी जो हम यूनिट बाय यूनिट पढ़ रहे थे वो भी सिलसिला चलता रहेगा। और बीए फ़र्स्ट ईयर का जो एग्ज़ाम है उनतीस तारीख़ से जो लखनऊ यूनिवर्सिटी का लगा हुआ है, उसके लिए मैंने playlist बनाई हुई है। जो भी बीए फ़र्स्ट ईयर के स्टूडेंट है वो वहाँ से जाकर वीडियो देख सकते हैं, पूरी तैयारी कर सकते हैं। उसमें मुकम्मल सिलेबस मैं अपलोड कर रहा हूँ। तो आइए जानते हैं सबसे पहले कि आतिश और नासिख ये दो शायर हैं, ये दोनों लखनऊ अदब से जुड़े हुए हैं, लखनऊ दबिस्तान से जुड़े हुए हैं। जैसा कि आपको पता है उर्दू में बहुत से दबिस्तान हैं, लेकिन ख़ास तौर से लखनऊ और दहली दबिस्तान, ये दो ऐसे दबिस्तान हैं जिनको बहुत ही अहमियत हासिल है। तो ये दोनों शायर आतिश और नासिख जो हैं दोनों लखनऊ दबिस्तान के शायर हैं। और याद रखना आतिश जो हैं, आतिश के जो शागिर्द हैं वो हैं दयाशंकर नसीम। उन्होंने गुलजार नसीम लिखी हुई है, वही मसनबी आपको पढ़ना भी है, ठीक है। और इसके बाद में शुमाली हिंद का पहला गज़ल गो शायर जो है, उर्दू का पहला गज़ल गो शायर अमीर खुसरो को तस्लीम किया जाता है, याद रखना। और अमीर खुसरो जो हैं वो तकरीबन 1255 के आसपास में पैदा हुए हैं, शायद मुझे एग्जैक्ट नहीं याद है, और 1325 के आसपास में इनका इंतकाल हुआ है। और निजा जो है निज़ामुद्दीन औलिया जो हैं उनके ये शागिर्द हैं। इन्होंने चार दरवेश फ़ारसी में लिखा था, उसी को उर्दू में तर्जुमा करके बाग़-ओ-बहार के नाम से मीर अमन दहलवी ने लिखा है कोलकाता के अंदर 1803 में। खैर आगे देखते हैं रेख्ती। रेख्ती का मौजिद जो है वो जो है रियाज़ रंगीन जो हैं उनको करार दिया जाता है। यहाँ पर गलत लिखा हुआ है, सादत रियाज़ जो हैं ख़ां रंगीन, ये इनका पूरा नाम है। इनको रेख्ती का मौजिद कहा जाता है। और याद रखना, रेख्ता जो उर्दू का पुराना नाम है उसमें हिंदी, हिंदवी इस तरह से जो नाम अमीर खुसरो ने रखे हुए हैं, उसी में रेख्ता जो है एक उर्दू का नाम भी था रेख्ता। और रेख्ती उस शायरी को कहते हैं जिसमें आ, जो है आदमी जो है वो औरत के निस्बा के जज्बातों को अपनी ज़बान में बयान करे। खैर, इस पे बाद में फिर कभी तवील बात करेंगे। आ, आगे देखते हैं, Allama Iqbal की एक नज़्म है नाला यतीम, और इस नाला यतीम को अंजुमन जमालियातुल इस्लाम जो आ, रख, बुनियाद रखी गई थी पंजाब के अंदर, उसमें अपनी पहली नज़्म इन्होंने नाला यतीम ही पढ़ी थी। किसने? Allama Iqbal ने। याद रखना। और ये अंजुमन जमालियत इस्लाम जो तर, जो अंजुमन तरक्की इस्लाम जो रखी गई, बुनियाद रखी गई थी पंजाब के अंदर, इसको मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने रखा था अट्ठारह सौ पचहत्तर अठहत्तर के आसपास में। इसके बाद नासिख जो हैं, नासिख को इस्लाह शायरी के लिए जाना जाता है। सबसे ज़्यादा अगर किसी के शागिर्द हैं तो वो नासिख ऐसे शायर हैं जिनके सबसे ज़्यादा जो है शागिर्द हैं, और ये इस्लाह ज़बान और इस्लाह शायरी के लिए बहुत ही अहम जाने जाते हैं। नासिख कई बार पूछा गया है इस्लाह ज़बान के लिए किस शायर को माना जाता है, तो नासिख। शायरी इस्लाह शायरी के लिए किसे जाना जाता है, तो भी नासिख। इसके बाद में आगे याद रखना, सानेट जो है नज़म में चौदह मिसरे होते हैं, याद रखना ये हैयत है, इसमें चौदह मिसरे जो कहे जाते हैं, चौदह मिसरों की जो नज़म होती है उसको सानेट कहते हैं, और इसको अंग्रेज़ी अदब से उर्दू में शामिल किया गया है। इसी तरह से हाइको नज़म होती है, इसमें सिर्फ तीन ही मिसरे होते हैं हाइको में, और हाइको जो है वो उर्दू अदब में जापान के साहित्य से, जापान के लिटरेचर से उर्दू में उसको लाया गया है, शामिल किया गया है। इसके बाद में मिर्ज़ा गालिब का मरसिया जो है वो Allama Iqbal ने लिखा था। याद रखना, गालिब पे यादगार गालिब के नाम से इनकी सवानही किताब के तौर पर इनके शागिर्द कहे जाते हैं हाली। हाली जो हैं उन्होंने यादगार गालिब लिखा था और इकबाल ने गालिब का मरसिया लिखा है। अलग अलग दोनों सवाल हैं, याद रखना।
वही तुम्हारी हर एक मुश्किल की मुझको ढाल बनना है, मुझे गालिब नहीं बनना, मुझे इकबाल बनना है। याद रखना, गालिब जो है उनका मरसिया Allama Iqbal ने लिखा है। और Allama Iqbal के उस्ताद जो है पहले उस्ताद थे, इनके कई उस्ताद हुए हैं, लेकिन शायरी में इन्होंने पहले जो इस्लाह लेना शुरू किया था वो दाग दहलवी से लेना शुरू किया था, डाक के ज़रिए। ये पूछा भी जाता है कई बार कि इकबाल ने डाक के जो है ज़रिए किससे इस्लाह लेना शुरू किया था, तो दाग दहलवी याद रखना। दाग दहलवी जो है वो बहादुर शाह ज़फ़र के दरबार से जुड़े हुए हैं, ठीक है। और मिर्ज़ा गालिब जो हैं उनके शागिर्द हैं मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली, और अल्ताफ़ हुसैन हाली जो हैं एक अलग ही मकाम उर्दू में रखते हैं। उनकी कई किताबें पूछी जाती हैं। मुक़दमा शेर व शायरी, मुक़दमा शेर व शायरी से मुतल्लिक एक बात कहेंगे कि मिर्ज़ा गालिब पे जो किताब सवानाही किताब लिखी है हाली ने, यादगार गालिब, और उसी यादगार गालिब में मुक़दमा जब उसी का लिखा हाली ने तो वो बहुत ज़्यादा मुक़दमा हो गया, बहुत तवील हो गया। इसी वजह से उन्होंने उसको एक अलग किताब में शाया करवा दिया और उसका नाम मुक़दमा शेर व शायरी रख दिया, जिसको बाकायदा तौर पर उर्दू की पहली तनक़ीदी किताब माना जाता है। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ रही होंगी मेरी बातें। और हाली जो हैं, हाली हाली की और भी किताबें से जो है हयात सादी है, हयात जावेद है, और मुक़दमा शेर व शायरी है, इसके यादगार गालिब है, और मजलिस निसा है, ये इनका एक ही नावल है मजलिस निसा। इसके बाद में आगे देखते हैं, मीर तकी मीर ने जुरात की शायरी को चूमा चाटी, जुरात शायर हैं, उनकी शायरी को चूमा चाटी की शायरी किसने कहा है? तो याद रखना मीर तकी मीर ने अपने तज़किरे निकातुश-शुरा में कहा है। और निकातुश-शुरा के बारे में आपको पता ही है कि निकातुश-शुरा जो है वो पहला तज़किरा माना जाता है, उसमें उर्दू शायरों की तफसील बयान की गई है, लेकिन फ़ारसी ज़बान में। आगे देखते हैं, फैज़ अहमद फैज़ ने कहा था कि मजाज़ लखनवी जो हैं वो इनकलाब का ढंढोरची नहीं, इनकलाब का मुतरिब है। तो इनको रोमान और इनकलाब दोनों का शायर माना जाता है। किसको? मजाज़ लखनवी को। मजाज़ लखनवी के बारे में आपको पता होगा, जावेद अख्तर जो फ़िल्मों के इस टाइम पर गीतकार, बहुत बड़े गीतकार हैं, जिन्होंने सैकड़ों फ़िल्मों में गीत लिखे हैं, साथ ही साथ फ़िल्मों की स्टोरी लिखी है। शोले जैसी फ़िल्म के, शोले जो फ़िल्म है उसका भी इन्होंने उसमें भी गाने लिखे हैं, साथ साथ में उसके में मकाले लिखे हैं। तो जावेद अख्तर बहुत बड़ा नाम है, उसके उनके ये मामू हैं मजाज़ लखनवी, याद रखना। इसके बाद में शेख अब्दुल कादिर ने कहा था इकबाल के।
रूप में, यानी इकबाल की शक्ल में ग़ालिब ने दोबारा जन्म ले लिया। ये <laughs> बात हज़म होने वाली नहीं है। हज़म होने वाली इसलिए नहीं है कि शेख अब्दुल कादिर ने ये बात कहा कहा है, ये याद रखना है किसने कहा है। शेख अब्दुल कादिर ने कहा है इकबाल के लिए कि इकबाल ने गालिब गालिब ने इकबाल की शक्ल में दोबारा जन्म लिया है। लेकिन हज़म होने वाली इसलिए बात नहीं है क्योंकि इकबाल की शायरी बिल्कुल ही अलग है, मज़हब ही दिखाई देता है और इस्लाम है, मज़हब है और उसका उतार चढ़ाव है। हर शायरी के बाद, हर गज़ल को पढ़ो, दो शेर के बाद तीसरा शेर यूँ ही महसूस होने लगता है जैसे आप कोई कोई नातिया नात वगैरह पढ़ रहे हों। मज़हब और एक गालिब जो हैं वो बाकायदा तौर पर हुस्न इश्क हुस्न इश्क के शायर हैं और जिस बंदे ने हुस्न इश्क को बरता नहीं है उसे महसूस किया है, उस पर शायरी किया है, की है। और Allama Iqbal और ग़ालिब में बहुत बड़ा फ़र्क है। मैं ग़ालिब को तस्लीम करता हूँ शायर के शायर के रूप में, लेकिन इकबाल को सिर्फ़ आप उपदेशक मान सकते मान सकते हैं। शायर इस तरह के हैं जिनकी, जिनको कहा तो अवामी शायर जाता है, अवाम की ज़बान में शायरी करते हैं, लेकिन इतनी मुश्किल शायरी करते हैं। मौलाना अच्छे अच्छे मौलाना, हम मैं ऐसे कई मौलाना को जानता हूँ, वो इसकी तशरीह नहीं कर पाएंगे इनके कलाम की। तो ये इस तरह की शायरी है, इन पे तनकीद नहीं मैं करना चाहता, कभी भी बात करेंगे फिर तनकीद पे गालिब गालिब और इकबाल के मवाज़ने पे बात करेंगे। आगे देखते सम शमसुल रहमान फ़ारूक़ी जो हैं, उनकी अपनी एक किताब है शेर शेर शोर अंगेज़। तो ये इस किताब पर इनको सरस्वती सम्मान मिला था। किस किताब पर मिला था ये याद रखना, कई बार पूछा गया है। किताब शो शेर शोर अंगेज़ जो है वो शमसुर रहमान फ़ारूक़ी की किताब है और सरस्वती सम्मान इनको मिला था। और आगरा को सबसे ज़्यादा शोहरत शोहरत जो है बख्श बख्शने वाला शायर कौन है? वो नज़ीर अकबराबादी हैं। याद रखना सबसे ज़्यादा किसने आगरा को आगरा को शोहरत जो है बख्शी है, तो आप याद रखना नज़ीर अकबराबादी। जबकि नज़ीर अकबराबादी 1735 या 40 के आसपास में दिल्ली में पैदा हुए थे और 1761 में पानीपत के दूसरे युद्ध में, दूसरी लड़ाई के तीसरी लड़ाई के दरमियान ये वहाँ से छोड़कर आगरा चले आए थे। और आगरा का पुराना नाम जो है वो अकबराबाद है और इसको जो है इब्राहिम लोधी ने बसाया था आगरा को, इस पता ही होगा, और 1504 के आसपास में इसको बसाया गया है। खैर, मुझे उम्मीद है कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अब अगली वीडियो में मिलते हैं एक नए इंतखाब के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया और ख़ुदा हाफिज़।